हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने channel join with your success. दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं वुड का घोषणा पत्र, वुड डिस्पैच। दोस्तों, इसको पढ़ने से पहले आप हमारे द्वारा अपलोड किए गए दो वीडियो को देख लें। पहला हमने डाला था चार्टर अठारह सौ तेरह और दूसरा वीडियो हमने डाला मैकाले का विवरण पत्र। दोस्तों, ये सब वीडियो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अगर आप अच्छा अपना स्किल डेवलप करना चाहते हैं तो आप तीनों वीडियो को देखें। फ़िलहाल अगर आप इस वीडियो को अकेले देखते हैं तो उसके लिए हम आपको थोड़ा सा अप्रोच आपका आप करने के लिए थोड़ा सा उन दोनों वीडियो का ओवरव्यू दे देते हैं। चार्टर अठारह सौ तेरह में हम आपको बताया था कि जो कंपनी का आज्ञा पत्र होता था प्रत्येक बीस वर्ष के बाद पुनरावर्तन होने के लिए उसका इंग्लैंड के संसद में उसको पेश किया जाता था। सत्रह सौ तिरानवे में ये होने वाला था और जब उस समय पेश होने जा रहा था तो रॉबर्ट विल्बरफोर्स और वो जो है पार्लियामेंट के सदस्य थे और चार्ल्स ग्रांट और उनके साथ ईसाई मिशनरियों ने मिल कर के उनके समर्थन से जो है इसको, इस प्रस्ताव को रखा गया। लेकिन हुआ क्या कि सत्रह सौ तिरानवे में जब रखा गया आज्ञा पत्र में तो उसमें उस, उसमें एक, एक धारा जोड़ने को कहा गया कि भाई इसमें एक धारा जोड़ दी जाए और उसके तहत क्या हो कि भारत को, भारत में जो है ईसाई मिशनरियों को आने की जो है खुली छूट हो जाए और वो अपनी शिक्षा का प्रचार प्रसार कर सकें। तो ये मांगा गया था, किंतु हुआ क्या कि इसको जब ब्रिटिश पार्लियामेंट में जब इसको रखा गया संसद में तो ये जो है उस सदस्य के एक अन्य, मतलब उसी पार्लियामेंट के एक अन्य सदस्य थे जिनका नाम था रेंडल जैक्सन। तो रेंडल जैक्सन ने उसका विरोध कर दिया और फिर ये जो है प्रस्ताव विफल हो गया, ये पास नहीं हो सका। फिर पुनः बीस साल बाद जब फिर से पुनरावर्तन होने के लिए इंग्लैंड के संसद में पेश हुआ तो इन्होंने जो है पुनः प्रयास किया और इस बार जो है ज़्यादा लोगों का जो है मत मिला और ज़्यादा सदस्यों का समर्थन हुआ और ये बिल जो है पास हो गया। और उसमें क्या हुआ कि अब तीन धाराएँ जो है जोड़ने की बात की गई। अब उसमें पहला था कि किसी भी यूरोपीय देश की जो मिशनरियों को भारत में प्रवेश करने की जो है छूट हो और वो अपने धर्म जो है ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार कर सकें। और दूसरी बात जोड़ा गया कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसका भी उत्तरदायित्व होगा कि वो जहाँ तक उसका जो है शासित प्रदेश है वहाँ तक वो शिक्षा की व्यवस्था करे। और तीसरा चीज़ जोड़ा गया कि अब कंपनी को जो है कम से कम जो है एक लाख रुपए की धनराशि साहित्य के रख रखाव और उसके विकास और भारतीय विद्वानों के प्रोत्साहन और भारत के जो भी जो है विज्ञान, ज्ञान विज्ञान इन सब के विकास के लिए जो है एक लाख रुपए प्रतिवर्ष खर्च करेगी।
तो दोस्तों ये बात जो है रख दिया गया। उसके बाद में हुआ क्या कि <clears throat> ये तीनों बातें मान भी ली गई, लेकिन आगे चल कर के जो धारा तिरालीस के अंतर्गत जो एक लाख रुपए की धनराशि हुई थी, उसको भारतीय उसमें शिक्षा को लेकर के पास प्राच्य शिक्षा पे खर्च होगा या पाश्चात्य, इसी को लेकर के जो है काफ़ी आगे विभेद हो गया। और इसी को इसी को निपटारा करने के लिए, इसी को मतभेद को ख़त्म करने के लिए 1823 में दस सदस्यों की कमेटी भी बनाई गई, लेकिन वो कमेटी भी फिर दस जो है, कमेटी भी जो है दो भागों में बट गई फिर, और दो विचारधाराओं में बट गई, इसीलिए फिर उसका कुछ निर्णय नहीं हो पाया। तो उसी को, उसी मैटर को जो है निपटारा करने के लिए मैकाले को बुलाया गया। और मैकाले फिर आए दस जून और अठारह सौ चौंतीस में इन्होंने क्या किया कि मतलब कानूनी सलाहकार के रूप पर इन्होंने अपना जो है पद ग्रहण किया, वो भी गवर्नर जनरल, ठीक है, का पद जो है यहाँ पे इन्होंने क्या किया कि गवर्नर जनरल की जो है काउंसिल के कानूनी सलाहकार बन करके भारत आए और आ करके यहाँ पे चूँकि ये मैकाले जो है अंग्रेजी भाषा और साहित्य के प्रखंड विद्वान थे, तो इसलिए इनको बुलाया गया था और इनको एक कुशल वक्ता भी थे और लेखक भी थे, तो इसलिए इनको बुलाया गया कि शायद ये जो है इस चीज़ को प्राच्य और पाश्चात्य जो है झगड़े का निपटारा कर देंगे, इसलिए इनको बुलाया गया। और बुला करके और उस समय जो तत्कालीन गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे, उन्होंने इसको उनको बताया, कहा ऐसा है कि अब अभी तक जो अठारह सौ तेरह तक जो धनराशि थी वो एक लाख रुपए थी, लेकिन अब जो है अठारह सौ तैंतीस में बढ़ कर के दस लाख रुपए हो गई है। आपको करना क्या है कि <clears throat> यही जो दस लाख रुपए की धनराशि है ये कैसे खर्च होगी, और उसके बाद में आपको साहित्य शब्द की व्याख्या करनी है और एक लाख रुपए धनराशि की व्यय किस पे होगी उसको आपको व्याख्या करना है, और भारतीय विद्वान की व्याख्या करना है, क्योंकि ये तीनों में प्रॉब्लम चल रही है कि <clears throat> इन लोगों का मतलब है कि एक लाख रुपए की जो धनराशि हो भारतीय साहित्य पे यानी प्राच्य शिक्षा पे खर्च होगा, और उसके बाद में साहित्य जो है शब्द की व्याख्या नहीं हो पा रही है, और भारतीय विद्वान का मतलब जिन लोगों को अपने मतलब यहाँ के जो भारतीय हैं, भारतीय साहित्य पढ़ करके हुए हैं, उनसे ले रहे हैं, तो इन तीनों का आपको व्याख्या करनी है। तो कहे ठीक है। और इस चीज़ को उन्होंने क्या किया, कहा कि जिस समय आपने धारा तिरालीस में तीन धाराएँ जोड़ी होंगी उसमें क्या होगा कि उसका कुछ रिकॉर्ड होगा, तो उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल है। तो उन्होंने उसको दिया और वो अपना उसको पढ़े और पढ़ करके और उन्होंने अपना एक अलग एक विवरण पत्र तैयार किया और दो फरवरी और अट्ठारह सौ पैंतीस में उन्होंने क्या किया कि गवर्नर जनरल को जो है उसको दे दिया। वही पत्र जो है मैकाले का विवरण पत्र कहलाया था। तो मैकाले जी आए थे 1833 में और 10 जून 1834 में <clears throat> जो है उन्हें कानूनी सलाहकार पद पे अपना नियुक्त किया गया। और उसके बाद इन्होंने आज्ञा पत्र अपना सारी चीज़ें पढ़ करके और उसको दो दो फरवरी 1835 में इन्होंने आज्ञा पत्र जो है वो गवर्नर जनरल को दे दिया। उसी को जो है मैकाले का विवरण पत्र कहा गया। इन्होंने इन तीनों चीज़ों, धारा तिरालीस के अंतर्गत जो है 1813 के आज्ञा पत्र में धारा तिरालीस के अंतर्गत तीनों बातें कही गई थी। एक लाख रुपए की धनराशि का व्यय या और साहित्य शब्द की व्याख्या और भारतीय विद्वान, इन तीनों का व्याख्या किया था। अब इसको डिटेल में आपको इसके पहले वाले लेक्चर में बता चुके हैं। और <clears throat> उसके बाद में क्या था कि फिर उन्होंने सुझाव दिया लॉर्ड मैकाले का। सुझाव में आपको बताए थे कि उन्होंने जो भारतीय मतलब प्राच्य साहित्य था उसको उन्होंने कहा था कि ये निरार्थक है और जो पाश्चात्य साहित्य था उसको महत्वपूर्ण बताया था। दूसरा पॉइंट है कि उन्होंने पाश्चात्य शिक्षा को महत्वपूर्ण बताया और पहला पॉइंट आपका कि प्राच्य शिक्षा को उन्होंने निरर्थक बताया। तीसरा पॉइंट उसमें आपको बताए थे कि अंग्रेजी जो अंग्रेजी को जो है शिक्षा का माध्यम बनाना आवश्यक है। और चौथा पॉइंट उन्होंने कहा कि जो उच्च वर्ग के जो उच्च वर्ग के लिए उच्च शिक्षा की शिक्षा शिक्षण संस्थाओं की आवश्यकता होगी। और फिफ्थ पॉइंट आपको बताए थे लास्ट पॉइंट कि शिक्षा के क्षेत्र में धार्मिक जो है तटस्थता की नींव। तो ये था उसका एक ओवरव्यू। और उसमें आपको एक क्वेश्चन और हमने थोड़ा सा बताया था कि छनन का सिद्धांत, छनन का सिद्धांत हमने आपको बताया था उसमें कि भाई छनन का सिद्धांत क्या है, तो जिसको हम लोग जो है निस्यंदन का सिद्धांत भी कहते हैं, यानी डाउनवर्ड फिल्टराइजेशन थ्योरी। तो इसमें आपको बताए थे कि मैकाले जी ने आकर के जो है इन सब झगड़े को थोड़ा सा निपटाया, साथ ही साथ क्या किया कि थोड़ा सा शिक्षा के क्षेत्र में भी उन्होंने काम किया। और शिक्षा के क्षेत्र में काम किए तो ये हुआ कि भाई नियम तो बन गया लेकिन शिक्षा लागू कैसे हो, तो जन लोगों तक पहुँचे कैसे, तो उसी के लिए निस्यंदन का सिद्धांत आया। तो निस्यंदन का सिद्धांत यानी डाउनवर्थ जो है फिल्टराइजेशन थ्योरी में उन्होंने कहा कि आप उच्च अधिकारी को शिक्षा, उच्च अधिकारी जो शिक्षित हैं वो अपने से जो है अपने से जो क्लर्क लेवल है उनको दें शिक्षा, फिर उनकी संख्या, क्योंकि अधिकारी से संख्या ज़्यादा होगी क्लर्क की, और क्लर्क से ज़्यादा जो है संख्या होगी जो थोड़ा छोटे और बाबू लेवल पे हैं, और उनसे भी ज़्यादा संख्या होगी जो कर्मचारी वर्ग है। इस तरह से जन लोगों तक शिक्षा पहुंच जाएगी। तो इस तरह से इसको कहा गया। हालांकि कुछ दिन तक ये काम किया और उसके बाद में ये अट्ठारह सौ जो है अट्ठारह सौ सत्तर तक मतलब ये प्रभावी रहा करीब में, लेकिन ये बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सका। और उसके बाद में हुआ क्या कि 1870 तक ये सिद्धांत को माना गया, हालाँकि अठारह सौ चौवन में ही वुड डिस्पैच आ गया था। तो आप कह सकते हैं कि ये सिद्धांत बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं चला, हालाँकि इस सिद्धांत को फॉलो किया गया ज़्यादा दिन तक। उसके बाद में <clears throat> हुआ क्या, कुछ दिन बाद कंपनी जो है फिर से एक कमेटी बैठाई और देखी कि शिक्षा जन लोगों तक पहुँच रहा है या नहीं। तो उसे पता चला कि शिक्षा जो है जन लोगों तक अच्छे से पहुँच नहीं रहा है, पहुँच ज़रूर हो पहुँच रहा है लेकिन वो जितना होना चाहिए उतना नहीं हो रहा है। उसके बाद में तो क्या निर्णय ली कि अब वुड को बुलाया जाए और फिर आया वुड डिस्पैच। तो आज हम बात करेंगे वुड डिस्पैच का। तो वुड डिस्पैच को कई तरीके से पूछा जाता है कि वुड का घोषणा पत्र भारतीय का महाधिकार पत्र था, विवेचना कीजिए, ऐसे ही पूछा जाता है। या इसी को पूछ लिया जाता है कि वुड घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन की मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। या ऐसे भी पूछ लेता है कि वुड के आदेश पत्र की कुछ महत्वपूर्ण संस्तुतियों को चिन्हित कीजिए, ठीक है। या इस तरह से कई तरीके से क्वेश्चन को घुमा के पूछता है। और ये सबसे जो फेमस तरीका है वो ये है कि वुड घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का महाधिकार पत्र क्यों कहा जाता है। तो ये सबसे फेमस जो है, है। तो अब चलिए बात करते हैं क्वेश्चन कि वुड डिस्पैच क्या है, यानी वुड का घोषणा पत्र। तो आपको पता ही है कि प्रत्येक जो है बीस वर्ष के बाद कंपनी अपने आज्ञा पत्र को जो है पुनर्वर्तन के लिए ब्रिटिश संसद में पेश करती है। तो 1833 के बाद अब ये 20 साल बाद यानी अठारह सौ तिरपन में फिर ये अवसर आएगा, फिर से उसका पुनर्वर्तन होना था। किंतु इस बार जो ब्रिटिश संसद यह अनुभव कर चुकी थी कि भाई जो भारतीय जन शिक्षा को अब उपेक्षित करना ठीक नहीं होगा और मतलब अब काफ़ी ज़्यादा जो है धीरे धीरे शिक्षा को बहुत टाला मतलब जा रहा था, एक प्रकार से बहुत ही शिक्षा बहुत निम्न स्तर धीमी गति से चल रही थी। तो उसे लग रहा था कि उपेक्षित करना ठीक नहीं होगा, इसलिए अब इस पर जो है व्यवस्थित विचार देने के लिए ब्रिटिश लोकसभा में एक संसदीय समिति का गठन किया गया और जिसमें अठारह सौ तिरपन तक ही तक के जो भारतीय शिक्षा का गहन अध्ययन किया गया कि भाई देखो इसके पहले तक का जो शिक्षा था वो किस हिसाब से चल रहा था, तभी आप आगे जो है उससे बेहतर बना पाएंगे। तो उसका अध्ययन किया गया और इसी के आधार पर जो है एक समिति ने स्पष्ट रूप से बताया कि जो भारतीय शिक्षा के प्रश्न को टालना जो है अब सही नहीं रहेगा। अध्ययन के बाद उन्होंने कहा कि भाई अब भारतीय शिक्षा के चीज़ को अब टालना और सही नहीं पड़ेगा और इससे जो ब्रिटिश साम्राज्य की क्षति जो है होने का होने का भी जो है कोई शंका नहीं है।
तो इसके मतलब उन्होंने कहा कि इसको और अच्छा शिक्षा करना चाहिए, इससे कोई मतलब ब्रिटिश साम्राज्य को कोई नुकसान होने वाला नहीं है। तो हुआ क्या कि समिति के सुझाव के आधार पर 19 जुलाई अठारह सौ चौवन को कंपनी के संचालकों ने भारतीय शिक्षा नीति की घोषणा कर कर दी और जो है उसी समय जो है कंपनी के जो, उस समय जो कंपनी के बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल के प्रचार वुड थे। तो हुआ क्या कि कमेटी में वुड भी थे और वहीं उस समय जो है उस कंपनी के बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल के प्रचार जो है वुड थे। तो वुड को ही उन्हीं के नाम से ही वुड का घोषणा पत्र कह दिया गया। और उसके बाद में ये जो घोषणा पत्र इनका था वो कम से कम जो है छः मतलब करीब में जो है सौ अनुच्छेदों का एक लंबा शीर्षक था। तो इसमें से कुछ महत्वपूर्ण जो <clears throat> सुझाव थे उसको देखा जाए और इसी के तहत शिक्षा की एक नवीन कह सकते हैं काल का श्री गणेश हुआ, शुभारंभ हुआ। तो शिक्षा का जो उद्देश्य है उसको थोड़ा देख लेते हैं कि शिक्षा के उद्देश्य क्या थे इनका। तो वुड घोषणा में जो है सर्वप्रथम शिक्षा के उद्देश्य निश्चित किए गए थे, जो इस प्रकार से हैं। थोड़ा देख लेते हैं क्या क्या निश्चित किया गया। पहला था मानसिक विकास करना, और जिससे मानसिक विकास होगा तो जिससे बौद्धिक स्तर को दिखाया जा सकेगा। और दूसरा चीज़ जो है था वो पाश्चात्य ज्ञान देकर, यानी कि अंग्रेजी शिक्षा दे करके भारतीयों की भौतिक उन्नति करना। और तीसरा जो इसमें बताया गया वो ये था कि भारतीयों का जीवन स्तर उठाना, जिससे अंग्रेजी माल की खपत को और बढ़ाई जा सके। और चौथा जो पॉइंट था वो ये था कि भारतीयों का नैतिक और चारित्रिक विकास करना, जिससे योग्य और कुशल कर्मचारी बनाए जा सकें। और फिफ्थ यहाँ पे जो आपको बताया जा रहा है वो राज्य सेवा के लिए सुयोग्य कर्मचारी जो है तैयार करना। तो यहाँ पे हालाँकि उसमें जो है अनुच्छेद में सौ अनुच्छेद थे, लेकिन जिसमें से ये कुछ जो है शिक्षा का जो उद्देश्य था वो इनका ये था कि जो है मानसिक विकास करना, पाश्चात्य यानी अंग्रेजी शिक्षा दे करके भारतीयों की भौतिक उन्नति करना, भारतीयों का जीवन स्तर को और आ, मतलब उठाना, इससे जो अंग्रेज़ों की जो कंपनी का माल है उसकी खपत को और बढ़ाया जा सके। चूँकि जब इनको अंग्रेजी का ज्ञान होगा तभी ये अच्छे से एक दूसरे से बात करके और अच्छे से जो है कंपनी का माल को खपत करा सकते थे। भारतीयों में नैतिक और चरित्रिक विकास हो और जिससे वो एक अच्छा कर्मचारी बन सकें और राज्य सेवा के लिए सुयोग्य कर्मचारी तैयार करना, मतलब जब वो अंग्रेजी शिक्षा का ज्ञान होगा तभी कंपनी में अच्छे से काम को कर पाएँगे। तो ये तो शिक्षा का उद्देश्य। और शिक्षा का जो प्रशासन एवं वित्त के बारे में क्या बताया गया, तो इससे संबंधित कंपनी जो है सरकार ने तीन घोषणाएँ की।
वित्त संबंधी, प्रशासन एवं वित्त संबंधी शिक्षा के। तो उन्होंने कहा कि पहले तो शिक्षा का जो उत्तरदायित्व है वो कंपनी पर होगी, यानी कि सरकार की होगी। पहला चीज़ कह दिया गया कि जो शिक्षा का उत्तरदायित्व होगा वो कंपनी पर होगा, यानी कि आप कह सकते हैं कि इस नीति में शिक्षा का जो उत्तरदायित्व था वो कंपनी पर निश्चित कर दिया गया और कह दिया गया कि कोई भी विषय जो है हमारा ध्यान इतना आकर्षित नहीं करता जितना शिक्षा, ठीक है, और यह हमारा एक पवित्र कार्य है। तो एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि मतलब शिक्षा का जितना खर्च आना था मतलब शिक्षा का, वो सब कंपनी अब उसका वहन करेगी, इसको कह दिया गया। और साथ ही साथ <clears throat> दूसरा चीज़ इसमें बताया गया कि जन शिक्षा विभाग की स्थापना की जाए एक, मतलब कि सभी लोगों को, यानी सभी प्रांतों में जन शिक्षा विभाग की स्थापना की जाए, जिससे सर्वोच्च अधिकारी, जन शिक्षा निदेशक निदेशक और उसकी सहायता से कुछ संचालक, निरीक्षक तथा लिपिकियों, लिपि जो लिपिक हैं, मतलब कि उसको वहाँ पे पढ़ाने वाले, उनकी नियुक्ति की जाए। और वर्ष के अंत में जो है उसकी रिपोर्ट जो है टोटल वो गवर्नर जनरल को क्या किया जाए, प्रस्तुत किया जाए कि भैया आप साल भर में आपने क्या क्या चीज़ पढ़ाया और उस सब का एक बायोडेटा वहाँ पे जो है गवर्नर जनरल को भेजा जाए। और तीसरा चीज़ उन्होंने कहा सहायता, तो उसने कहा कि ऐसा है कि इस नीति में पहली बार देसी तथा विदेशी दो सभी शिक्षाएँ जो शिक्षण संस्थाओं को समान रूप से आर्थिक सहयोग देने की बात कही गई। कहा गया ऐसा नहीं है कि जो अंग्रेजी से मतलब अंग्रेज जो अंग्रेजी शिक्षा है उसी पर ही मतलब पैसा दिया जाएगा, अन्य जो भी विदेशी और देसी जो शिक्षा के संस्थान हैं उनको भी सहयोग, आर्थिक सहयोग दिया जाएगा। हालाँकि वुड ने जो है इसके पहले मैकाले ने जो है अंग्रेजी शिक्षा पर ज़्यादा थोड़ा फोकस किया था और पाश्चात्य प्राच्य शिक्षा पे थोड़ा काफ़ी कम, जबकि वुड ने यहाँ पे उस थोड़ा सा जो है प्राच्य शिक्षा को भी बढ़ावा दिया। तो यहाँ पे वुड ने काफ़ी काम किया है, इसीलिए क्वेश्चन ये भी पूछता है कि जो है शिक्षा विभाग का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है। तो शिक्षा जगत का जो मैग्ना कार्टा है वो कहा जाता है वुड को, ठीक है। तो शिक्षण का संगठन कैसा होना चाहिए, भाई ये सब नियम तो बन गया, उद्देश्य पता चल गया, अब शिक्षण का संगठन कैसा होता है, उन्होंने कहा जो शिक्षा का संगठन है वो चार स्तर में होना चाहिए। और पहला जो है उन्होंने कहा चार स्तर में होना चाहिए, और वो चार स्तर क्या है कि पहले तो प्राथमिक स्तर, फिर मिडिल, फिर हाई स्कूल, फिर उच्च शिक्षा, इस तरह से। और वही आज भी चल रहा है, जो वुड ने बनाया था आज भी वही चल रहा है। अभी पहले तो एक से पाँच है प्राथमिक, फिर छः से आठ मिडिल, फिर उसके बाद नौ दस ये आपका हाई स्कूल, उसके बाद फिर उच्च शिक्षा आ गया इसमें। तो आज भी उस तरह से आपका चल रहा है जो वुड ने बनाया था, इसीलिए वुड को जो है वो शिक्षा जगत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। इन्होंने काफ़ी नियम बनाए थे जो अभी भी उसी जो है आधार पे अभी भी शिक्षा दी जा रही है। और दूसरा चीज़ उन्होंने कहा कि क्रमबद्ध विद्यालयों की स्थापना हो, तो इन्होंने कहा कि क्रमबद्ध हो, यानी जैसे इसमें जो अपने इन्होंने शिक्षा व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए उन्होंने कहा कि जैसे पहले प्राथमिक, फिर मिडिल, फिर हाई स्कूल, फिर कॉलेज, फिर विश्वविद्यालय, इस तरह से स्थापना की जाए। क्योंकि पहले तो जब बच्चे छोटे प्राथमिक स्कूल होगा वो पढ़ के जाएंगे एक से पाँच तक, तब ना उन्हें आर्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसीलिए पहले प्राथमिक विद्यालय हो, फिर मिडिल, उसके बाद तब हाई स्कूल विद्यालय खोले जाएँ, उसके बाद तब कॉलेज, तब विश्वविद्यालय। क्योंकि जब छोटे स्तर पे स्कूल नहीं रहेगा तो जब से निम्न स्तर से शिक्षा नहीं पाए रहेंगे तो उच्च स्तर में एडमिशन कैसे लेंगे। तो इसीलिए पहले उन्होंने कहा कि स्कूल इसी तरह से खोलना है। फिर उसके बाद में क्या बात आ गई कि स्कूल हो गया जब, तो अब शिक्षा का जो पाठ्यक्रम निर्धारित होना चाहिए, भाई अध्यापक हो गए, स्कूल हो गया, तो अब शिक्षा का पाठ्यक्रम होना चाहिए। तो यहाँ पे देखेंगे कि शिक्षा शिक्षा का पाठ्यक्रम उन्होंने क्या बताया, तो इसमें प्राच्य भाषा एवं साहित्य को स्थान दिया। उन्होंने कहा ऐसा है कि प्राच्य भाषा और साहित्य को भी इसीलिए इनको जो है शिक्षा जगत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने कई ऐसा काम किया जो भारतीयों के हित में भी उस समय था, और इन्होंने कोई ऐसा नहीं कि केवल एक ही पक्ष को बढ़ावा दिया, इन्होंने समान रूप से हर एक हर एक समुदाय के लिए काम किया और हर एक जो है चीज़ों को जोड़ के चला। और यहाँ तक कि इनका जो बनाया हुआ आधार था वो आज भी चल रहा है। तो इन्होंने प्राच्य भाषा एवं साहित्य को भी स्थान दिया। इन्होंने कहा कि आप क्या करें कि भारतीयों का जो प्राच्य भाषा और साहित्य था उसको भी महत्व को स्वीकार किए, क्योंकि उनकी ऐतिहासिक उपयोगिता थी, क्योंकि उन्हें अभी इस सब की ज़रूरत थी, क्योंकि जो जहाँ का है वहाँ का अगर उसे ज्ञान नहीं होगा तो फिर उसकी शिक्षा अधूरी होगी। कानून की दृष्टि से देखा जाए और संस्कृति, संस्कृत, अरबी, फारसी, ये सब की उपयोगिता को स्वीकार करके प्राच्य भाषा जो है साहित्य को उन्होंने स्थान दिया। कहा ये सब भी अपनी भाषा भी आप पढ़िए, इसको भी स्थान दे रहे हैं हम। और दूसरा पाठ्यक्रम में, और दूसरा चीज़ उन्होंने पाठ्यक्रम में क्या दिया कि जो <clears throat> पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान को उसको विशेष महत्व दिए, तो उसको विशेष महत्व दिया गया। मतलब उन्होंने क्या किया कि थोड़ा बलपूर्वक इसको कहा कि भाई यहाँ पे आपको अंग्रेजी शिक्षा भी लेनी है, लेकिन ऐसा नहीं है, आप अपना, अपनी प्राच्य भाषा और साहित्य को भी आप पढ़ें, उसको भी सिलेबस में डालें और इसको भी डालें, अंग्रेजी शिक्षा को भी। और यहीं यहीं तक नहीं, उन्होंने धार्मिक शिक्षा की भी छूट दे दी। देखिए अनिवार्य नहीं हुआ है, धार्मिक शिक्षा की छूट हुई, यानी आप अगर चाहें तो आप अपने धर्म की शिक्षा पढ़ सकते हैं। वहाँ पे स्कूल के लाइब्रेरी में कह दिया गया कि भाई वहाँ पे पुस्तकालय में बाइबल रखना अनिवार्य कर दिया गया कि बाइबल रखा जाए, और अपने धर्म के जो है उसमें कह दिया गया कि छूट है, आप अपने धर्म को जो है वहाँ पे धर्म की किताबें आप स्कूल में पढ़ सकते हैं। शिक्षा का माध्यम देखिए, शिक्षा का माध्यम उन्होंने क्या किया कि प्राथमिक शिक्षा माध्यम के रूप में उन्होंने दोनों देसी भाषाओं और अंग्रेजी के साथ साथ लागू किया, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर उच्च शिक्षा के लिए आपको अंग्रेजी ही ठीक पड़ेगा, यानी भाषा के माध्यम आपको अंग्रेजी बनाना होगा, क्योंकि अभी जो आपकी भारतीय भाषा है वो अभी उतना विकसित नहीं है, वो अभी अविकसित है और थोड़ा गांव की भाषा है, गंवारू जिसको कह सकते हैं, गांव की भाषा यानी गंवारू भाषा। तो यानी जो गांव में भाषा बोली जाती है, गांव के देहात, उसे गंवारू भाषा कहते हैं। तो इसी के माध्यम से उन्होंने कहा कि अभी इस अविकसित भाषा के माध्यम से उच्च शिक्षा देना ठीक नहीं है, तो उच्च शिक्षा के स्तर पे जो है आप अंग्रेजी भाषा को ही माध्यम बनाना ठीक रहेगा। तो इस तरह से उन्होंने शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी बताया। और उसके बाद में शिक्षण संस्थान, अब देखिए विद्यालय हो गया, शिक्षक हो गए, पाठ्यक्रम हो गया। तो स्तर उन्होंने बता दिया था कि मतलब पहले प्राथमिक हो, उसके बाद में मिडिल हो, फिर हाई स्कूल, फिर विद्यालय, फिर विश्वविद्यालय। तो इस तरह से बता दिए थे प्रक्रम। अब देखिए शिक्षण संस्थाएं, शिक्षण संस्थाएं मतलब किस तरह से हुई। तो शिक्षण संस्थाओं के संबंध में घोषणा पत्र में उन्होंने निम्न प्रकार से घोषणाएं की। उन्होंने बताया कि भारत जो सभी स्तर के शिक्षण संस्थाएं होंगी, ठीक है, और व्यावसायिक विद्यालयों की भी स्थापना होगी। मतलब यहाँ पे आपको व्यावसायिक विद्यालय भी होना चाहिए, ठीक है, जैसे कि लोग व्यावसायिक शिक्षा पर भी ध्यान दें। और उसके बाद में तीसरा उन्होंने बताया विश्वविद्यालयों की स्थापना हो, जिससे <clears throat> लोगों को मतलब वो निम्न शिक्षा लेकर के बड़े जो है उच्च जो है शिक्षा लें और शोध का कार्य करें। नहीं तो विद्यालय ही नहीं था तो शोध का कार्य नहीं होता, तो इसलिए उच्च शिक्षा के बाद शोध के लिए विश्वविद्यालय की भी ज़रूरत पड़ी, तो उसको भी खोला गया। उसके बाद में फिर क्या हुआ कि जन शिक्षा, <clears throat> तो जन शिक्षा में इन्होंने क्या किया, मतलब सभी के लिए वुड का जो घोषणा पत्र था उसके द्वारा जन शिक्षा के प्रसार की बात को भी स्वीकार किया गया कि मतलब, और उसके संबंध में पांच बातें कही गई, पांच घोषणा की गई। पहली बात, डाउनवर्ड थ्योरी को उन्होंने निरस्त कर दिया। उन्होंने कहा अब वो काम नहीं कर पाएगा, अब इसको हटाया जाए। हम आपको पहले ही बता दिए थे कि मैकाले का जो विवरण पत्र आया था उसमें डाउनवर्ड थ्योरी काफ़ी दिन तक काम की, लेकिन वो उतना अच्छे से नहीं काम कर पा रहे थे, इसीलिए उसको जो है वो डिस्पैच को बुलाया गया वुड को, और उसके बाद में वो डिस्पैच आया, वुड का घोषणा पत्र, और उसमें निस्यंदन का सिद्धांत को निरस्त किया गया। और इसी निस्यंदन के सिद्धांत को समाप्त करके और सबके लिए शिक्षा का एक एक आसान, एक सुलभ साधन बनाए जाने की बात की गई। फिर दूसरा चीज़ क्या कहा गया इसमें कि जो प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा संस्थाओं की संख्या की पूर्ति की जाए, बहुत कम विद्यालय हैं उसको और खोला जाए, जो गरीब निर्धन हैं उनको छात्रवृत्ति दी जाए और व्यक्तिगत प्रयासों को बढ़ावा दिया जाए। इस तरह से उन्होंने कई चीज़ें उसमें बताया। यहाँ तक उन्होंने स्त्री शिक्षा पर भी बल दिया, ठीक है। उन्होंने कहा कि इसमें स्त्री की शिक्षा को भी बढ़ावा दिया जाए और उसमें <clears throat> उन्होंने कहा कि बाल जो है बालिका विद्यालयों को विशेष अनुदान दिया जाए, यानी कि उनको सरकारी सहायता दी जाए और स्त्री शिक्षा हेतु सहयोग देने वाले व्यक्तियों को प्रोत्साहित किया जाए। तो उन्होंने स्त्री शिक्षा को भी बढ़ावा दिया, मुस्लिम शिक्षा को भी बढ़ावा दिया और व्यावसायिक शिक्षा को भी बढ़ावा दिया, शिक्षक शिक्षा को भी बढ़ावा दिया कि भाई पहले शिक्षक शिक्षा भी होना ज़रूरी है, ठीक है, जिसको हम लोग आज कहते हैं B.Ed, D.El.ED, ये भी शिक्षक प्रशिक्षण ही है, यानी शिक्षक शिक्षा। उसके बाद में धार्मिक शिक्षा भी उन्होंने कहा कि धार्मिक शिक्षा भी आप ले सकते हैं, इसकी भी छूट है। तो इस तरह से उन्होंने करीब में सारे तरह से विकास, चौमुखी विकास का काम किया। इसीलिए जो है वुड को कहा जाता है कि जो है शिक्षा जगत का मैग्ना कार्टा। और भारतीय शिक्षा पर वुड का घोषणा पत्र का प्रभाव क्या पड़ा, तो आप जानते ही हैं, कुछ तत्कालिक प्रभाव पड़ेगा और कुछ दीर्घकालिक होगा। तत्कालिक में आप जानते ही हैं कि <clears throat> तुरंत जो है सभी प्रांतों में अनुदान प्रणाली की शुरुआत करके और शैक्षिक प्रगति में जो है व्यक्तिगत सहयोग प्राप्त किया गया और जिसके द्वारा जो है भारतीय जन शिक्षा कार्यक्रम को जो है व्यापक रूप से शुरू किया गया। ये सब तुरंत उसका फ़ायदा होने लगा, विश्वविद्यालय खोले गए, ये सब तत्कालिक प्रभाव थे। और दीर्घकालिक प्रभाव में क्या हुआ कि वो सब उन्हीं को लेकर के आज भी शिक्षा को आगे बढ़ाया जा रहा है। वो सब जो उन्होंने बता दिया शिक्षा का माध्यम जिस तरह से कि पहले प्राथमिक, उसके बाद फिर मिडिल, फिर हाई स्कूल, फिर उसके बाद में आपका विद्यालय, फिर विश्वविद्यालय, इस तरह से जो उन्होंने स्टेप्स बताए थे उसी के बेस मान करके आज भी उसका फॉलो किया जा रहा है। और इसमें जो है दीर्घकालिक प्रभाव में दो पॉइंट्स और देख लेते हैं। शिक्षा राज का उत्तरदायित्व, <clears throat> आप इसको थोड़ा सा समझ लें। इसमें क्या था कि जो वुड का घोषणा पत्र था उसके द्वारा शिक्षा की व्यवस्था करना राज्य का उत्तरदायित्व माना गया था, इसीलिए कहा गया कि शिक्षा राज्य का उत्तरदायित्व। तो इसमें कह दिया गया कि राज्य का उत्तरदायित्व होगा, साथ ही साथ राज्य ने इसकी जो व्यापक व्यवस्था के लिए व्यक्तिगत सहयोग लेकर के इसमें और चार चाँद लगा दिए, मतलब उन्होंने उसमें भरपूर काम किया।
राज्य ने शिक्षा के क्षेत्र में। और उसके बाद में शिक्षा राज्य में के नियंत्रण में, तो भाई जो पैसा देगा फिर वो उस पर नियंत्रण भी रखेगा, ताकि भविष्य में जो है इस दिशा में जो है नियंत्रण राज्य का ही होगा, क्योंकि वो पैसे खर्च कर रही है तो वो उस पर नियंत्रण भी करेगी। तो दोस्तों आज का इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त होता है।